नमस्कार, स्वागत है आपका Arth Parkash TV में। Corona Virus जिस तरह से 75 देशों में फैल चुका है और अब भारत में भी आ गया है, तो इससे संबंध हमने Dr. Rajiv Kapila जो आयुर्वेदिक एक स्पेशलिस्ट हैं, हम उनसे बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि कैसे इससे बचा जा सके आयुर्वेदा से। जी नमस्कार डॉक्टर, आप हमें प्लीज़ बता सकते हैं कि आयुर्वेदा कैसे हेल्प करता है इस Corona Virus से बचने में?
ये जो को-, Corona Virus है ये सारे विश्व में फैलता हुआ अब इस, इसने हिंदुस्तान में भी दस्तक दे दी है। तो ये एक वायरल डिजीज़ है। तो इसमें एक फ्लू लाइक सिम्टम जैसे नज़ला हो जाना, छींके आना, खांसी, अ, कुछ बुखार, फिर छाती में दर्द और ख़ास अगर सांस की शिकायत साथ हो जाती है तो ये सिम्टम कोरो-, Corona Virus के हैं। जो ये आजकल फ्लू आम चल रहा है हिंदुस्तान में, तो को-, Corona Virus के सिम्टम भी उसके साथ मिलते हैं। तो इसमें ख़ास ये है कि, अ, आयुर्वेद की तरफ से हम कहना चाहेंगे कि अपने स्वच्छता को बनाए रखो। तो, अ, खांसी, अगर खांसी और नज़ला या छींकें आती है तो मुंह पे टिश्यू पेपर या रुमाल रखो। रादर अच्छा है टिश्यू पेपर रख के उसको डिस्ट्रॉय कर दो। तो कोई बीमार व्यक्ति है उसके नज़-, ज़्यादा नज़दीक मत जाओ। सार्वजनिक स्थान जैसे हैं, अ, बज-, बाज़ार हैं, मेले हैं, इसमें कम जाओ, ना जाओ। तो इससे हम को-, Corona Virus से बच सकते हैं। इसके बाद आयुर्वेद कहता है कि आप अपनी रोग प्रतिरोधक शक्ति, जिसको हम इम्यूनिटी बोलते हैं, इम्यूनिटी को स्ट्रांग करो। इम्यूनिटी को स्ट्रांग करने के लिए, अ, अच्छा पौष्टिक आहार लो और अति मात्रा में पानी पियो, ठीक है। उसके बाद अगर कोई आपको व्यक्ति इससे पीड़ित लगता है उसके नज़दीक मत जाओ। अगर आपको ऐसे कोई सिम्टम आ जाते हैं तो आप घर से बाहर मत निकलो और घर में ही रहो। इसके बाद हमारा आयुर्वेद में, आयुर्वेद में एक षडंग्य पानी, अ, ये है, उसको, अ, 10 ग्राम को 1 लीटर में लेके उसको उबालो, आधा रहने पे आप उसका सेवन कर सकते हो। त्रिकटु को, अ, 5 ग्राम त्रिकटु, 3-4 तुलसी के पत्ते, उसको हम, अ, 1 लीटर पानी में उबालो, आधा शेष रहने पे उसका सेवन करते रहो। इसके अलावा, अ, रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाने की और बहुत चीज़ें हैं, जैसे गिलोय है, आप गिलोय का रेगुलर, रेगुलर इस्तेमाल करो ताकि बॉडी की इम्यूनिटी और रोग प्रतिरोधक शक्ति, अ, बनी रहे। और इसके साथ, अ, प्रिवेंशन रखो और प्रिवेंटिव कुछ आयुर्वेदिक हर्ब्स लेते रहो तो को-, Corona Virus का ख-, कोई खतरा नहीं है।
इसमें ज़्यादा ये बुज़ुर्गों को ज़्यादा अटैक करता है, बच्चों को अटैक करता है, और ऐसे व्यक्ति जो किसी ना किसी बीमारी से ग्रसित हैं, जैसे डायबिटिक हो गए, तो इन चीज़ इनको वो जल्दी अटैक करता है। तो उनको जिनमें रोग प्रतिरोधक शक्ति जिनमें कम है उनको भी अटैक करता है। इसके बारे में कहा गया है कि ये thirty degree to thirty two degree पर ये वायरस ख़त्म हो जाता है। तो जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी तो ये वायरस ख़त्म हो जाएगा। तो उससे नीचे अगर टेम्परेचर है तो ये वायरस के फैलने के आसार रहते हैं।
अच्छा जी, तो अगर मानो हमें लगता है कि भैया हमें Corona Virus है या हमें उसके सिम्टम्स लग रहे हैं, तो क्या इसकी कोई होम रेमेडी भी है?
हाँ, आप इसके लिए अपने इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए आपको बता बताया गिलोय का सेवन कर सकते हो, षडंगे पानी ले सकते हो, संशमनी वटी आती है वो ले सकते हो। सबसे अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे उसे सिम्टम आ रहे हैं तो आप ज़्यादा घर से मत निकलो, अपने घर के अंदर रहो। तो अगर आप प्रिवेंशन करते हो, अच्छा खाना खाते हो तो आप ठीक रह सकते हो।
जी, तो अब आप हमारे दर्शकों को क्या मेन बातें बताना चाहेंगे कि इसके बारे में कि ये भैया इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स हैं और ये आपको इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है?
जी, मैं आपके माध्यम से ये लोगों को कहना चाहता हूँ कि Corona Virus से डरने की ज़रूरत नहीं है, उससे हमें लड़ना है, उससे बच के रहना है, उससे डरना बिल्कुल नहीं है।
Thank you so much doctor for the information जो हमें इन्होंने इंफॉर्मेशन प्राप्त की है। वो I think हमारे लोगों को इसकी बहुत बहुत नॉलेज हो गई होगी और वो इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। Thank you so much.
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।